मन पर विराजमान, महाराष्ट के राजपाल, स्रिमान पगत्स्वीं जी, यहां के लोगप्रिय मुख्मंत्री अकनाथ सिंदे जी, इसी धर्ती के संतान और महाराष्ट के उजवल भविश्व के लिए प्रयत नरत, स्रित देवेंद्र जी, नितीन जी, राव साब दानवे, डॉक्टर भारती ताई, और विशाल संख्या में पधारे हुए, नाकपूर के मेरे प्यारे भाई और बेहनों, आज संकस्टी चतुर्थी आहे, कौन ते ही शुपकाम करताना, आपन प्रथम गणेश पुजन करतों, आज नाकपूरात आहोत, तर टेकडी चा गणपति बापारा माजे बंदन, 11 दिसंबर का आज का दिवस, संकस्टी चतुर्थी का पवित्र दिवस है, आज महराश्ट्र के विकास के लिए, 11 सितारों के महा नक्षत्र का उदय हो रहा है, पहला सितारा, हिंदू रदय समराट, बाड़साब ठाकरे, महराश्ट्र समरुद्धी महामार्ग, जो अब नाकपूर और स्रिडी के लिए तयार हो चुका है, दूसरा सितारा, नाकपूर एम्स है, जिसका लाब विदर्प के एक बड़े ख्षेत्र के लोगों को होगा, तीसरा सितारा, नाकपूर में नेशनल इंस्टिटूट अब बन हेल्थ की स्थापना है, चौथा सितारा, रक्त समंदी रोकों की ठोक्थाम के लिए चंद्रपूर में बना आईसी एमार का रिसर्च सेंटर है, पांचवा सितारा, पैट्रो केमिकल छेत्र के लिए बेहत एहम सिपेट चंद्रपूर की स्थापना है, छट्था सितारा, नागपूर में नाग नदी के प्रदिशन को कम करने के लिए शुरू हुआ प्रोजेक्ट, साथवा सितारा, नागपूर में मैट्रो फेज बन का लोकारपन और दूसरे फेज का सिलान्यास है, आठवा सितारा, नागपूर से बिलाधपूर के बीच, आज प्रारंभ हुई बंदे भारत एक्स्प्रेस है, नवा सितारा, नागपूर और अजनी रेल वेश्टेसन के उनर्विकास की परियोजना है, दस्वा सितारा, अजनी में बारा हजार होर्स पावर के रेल इंजीन के मेंट्रेनेंस दीपो का लोकारपन है, ग्यारवा सितारा, नागपूर इटारची लाइन के कोली नर्केड रूड का लोकारपन है, ग्यार सितारों का ये महा नक्षत्र, महाराश्टर के विकास को नई दिशा देगा, नई उर्जा देगा, आज़ादी के 75 साल के अमरित महोसों में 75 हजार करोड रूपिय के इन विकास कारियों के लिए, महाराश्टर को, महाराश्टर की जन्ता को बहुत बहुत बजाई, साथियों, आज का ये आयोजन, इस बात का भी प्रमाण है, कि डबल इंजीन की सरकार, महाराश्टर में कितनी तेज गती से काम कर रही है, सम्रद्धी महामार्क से, नाकपूर और मुंबई के बीच, दूरी तो कम होगी ही, ये महाराश्टर के 24 जिलों को, आधुनिक कनेक्टिविटी से जोड रहा, इसे, खेती किसानी को, आस्था के विबिन स्थलों में, आने जाने वाले स्रदालूओं को, उद्योगों को, बहुत बड़ा लाब होने वाला है, रोजगार के नए आउसर बनने वाले, चाथियों, आज के दिन की एक और विशेष्ता है, आज, जिनी योजनाओं का लोकारपन हुआ है, उनमें इंफ्रास्ट्रक्चर विकास का होलिस्टिक वीजन दिखता है, एम्स एक अपने आप में अलग तरह का इंफ्रास्ट्रक्टर है, और समुर्दी महामर्ग दूसरी तरह का इंफ्रास्रक्टर है, इसी तरह बंदे भारत एक्सपेस और नागपूर मेट्रो दोनों ही एक अलग प्रकार का केरेक्टर हुज इंफ्रास्ट्रक्टर का, लेकिन ये सब एक बूके में, एक गुल्दिस्ते में, अलग अलग फूलों की तरह, जिससे निकल कर, विकास की खुश्वो जन जन तक पहुँचेगी, विकास के इस गुल्दिस्ते में, बीते आट वर्सों की मेहनत से तयार, विशाल बगीजे का प्रतिविम्ब भी है, चाहे बात सामान दे मानवी के लिए हिल्ट केर की हो, या फिर विल्ट क्रियेशन की हो, चाहे बात किसान को ससक्त करने की हो, या जल सवरक्षण की हो, आज पहली बार देश में, ऐसी सरकार है, जिसने इंफ्रास्ट्रक्चर को एक मानिविय स्वरूप दिया, इंफ्रास्ट्रक्चर का एक ऐसा हुमन टच्च, जो आज हर किसी के जीवन को सपर्ष कर रहा है, हर गरीब को पाँच लाख रुपिये तक का मुप्त इलाज देने वाली आईश्चमान भारत योजना हमारे सोचल इंफ्रा का उधारन है, काशी, केदारनात, उज्जेन से लेकर पंडरपुर तक हमारे आस्था स्थलों का विकास, हमारे कल्चरल इंफ्रा का उधारन है, 45 करोर से ज़्यादा गरीबों को बैंकिम सिस्टिम से जोड़ने वाली जंदर योजना हमारे फाइनशल इंफ्रा स्थलों का उधारन है, नाकपूर एम जैसे आधुनिक अस्पताल खोलने का अभियान, हर जिले मेडिकल कॉलेज खोलने का अभियान, हमारे मेडिकल इंफ्रा स्थलों का उधारन है, और इन सब में, जो बात कॉमन है, वो है मानिविय संवेदनाओं का तत्व, हुमन टच, संवेदन सिल्का, इंफ्रास्ट्रेक्टर को हम सिर्फ निर्जीव सडकों और फ्लाइवर तक नहीं समेट सकते, इसका विस्तार कहीं जादा बड़ा है, और साथियों, जब इंफ्रास्ट्रेक्टर के काम में सम्वेदना नहीं होती, उसका मानिविय स्वरूप नहीं होता, सिर्फ इड, पत्थर, सिमेंट, चूना, लोहा दिखता है, तब उसका नुक्षाज, देश की जनता को उठाना पड़ता है, सामान्य मानिवि को उठाना पड़ता है, मैं आपको गोशी खुर्ट डेम का उदाहर देना चाहता हूँ, 30-35 साल पहले इस डेम की निव रखी गई थी, और उस समय उसका अनुमानित खर्च 400 करोड रुपिय के आसपास था, लेकिन बर्सों तक संबेदना हिन कार्य शैली के कारण बर्सों तक वो डुयम पूरा नहीं हो पाया, अब देन का अनुमानित खर्च 400 करोड से बढ़ करके, अठारा हजार करोड पे हो गया, 2017 में डबल इंजीन की सरकार बनने के बाद इस डेम का काम तेज हुआ है, हर समस्या को सुल्जाया गया है, मुझे संतोस हैं कि इस वर्स ये डेम पूरा भर पाया है, आप तलपना कर सकते हैं, इसके लिए तीन दसक से ज़्यादा लगे, तब जाकर इसका लाब गाउं को, किसान को मिलने लगा, भाई और भेनों, आज जादी के अमरित कान में, देश विक्सीत भारत के बिराड संकल्प के साथ आगे बढ़ रहा है, विक्सीत भारत के निर्मान का रास्ता है, भारत की सामुहिक ताकत, विक्सीत भारत के निर्मान का मंत्र है, राश के विकास के लिए, राज्य का विकास, बीते दसकों का हमारा ये अनुभव रहा है कि जब हम विकास को सीमित रखते हैं तो आउसर भी सीमित हो ही जाते हैं जब सिख्षा कुछी लोगों कुछी वर्गों तक सीमित थी तो राश का टैलेंट भी पूरी तरह निखर कर सामने नहीं आ पाया जब बैंकों तक कुछ लोगों की पहुँच थी तो व्यापार कारोबार भी सीमित ही रहा जब बहतर कनेक्टिविटी केवल कुछ सहरों तक सिमित थी तो ग्रोध भी उसी दाइरे तक सिमित रही यानि विकास का पूरा लाब ना तो देश की बड़ी आबादी को मिल पा रहा था और ना ही भारत की असली ताकत उभर के सामने आ पा रहे हैं बीते आट वर्षों में हमने ये सोच और एप्रोच दोनों बड़नी हैं हम सबका साथ सबका विश्वास सबका विकास और सबका प्रयास इस पर बल दे रहे हैं और जब मैं सबका प्रयास कहता हूँ तो इसमें हर देश वासी शामिल है और देश का हर राज्य शामिल है छोटा बड़ा जो भी हो सबका सामर सब बढ़ेगा तब जाकर भारत विक्सित बनेगा इसलिए हम उनको प्रोसाहित कर रहे हैं जो पीछे रहे गए बंचित रहे गए जिनको छोटा समझा गया यानि जो पहले बंचित था वो अब हमारी सरकार की बरियता में है इसलिए आज छोटे किसानों के लिए बरियता के आधार पर काम किया जा रहा है पीएम किसान सम्मान निजी का बड़ा लाप यहां विदर्प के किसानों को भी मिला है यह हमारी ही सरकार है जिसने पशुपालकों को बरियता देते हुए किसान क्रेडिट कार की सुविदा से जोड़ा है हमारे रेडी पट्री ठेले वाले भाई बेंड स्ट्रीट बेंडर्स उन भाई बेहनों को भी पहले कोई पुष्टा नहीं था गो भी बन्चित थे आज ऐसे लाखों साथियों को भी वरियता देते हुए बैंक से आसान रण मिल रहा साथियों बन्चित को भरियता बन्चित को भरियता इसका एक और उदान हमारे आकांग्षी जिलों का भी है देश में सो से अधिक जिले ऐसे हैं जो आजादी के इतने दसकों बाद भी विकास के अनेक पहमानों पर बहुत पीछे थे इन में से ज्यादा तर आदिवासिक शेत्र थे हिंसा से प्रभावित शेत्र थे इन में मराठवाड और विदर्व के भी अनेक जिले शामील है बीते आठ वर्सों से हम देश के ऐसे ही बंचित छेत्रों को तेज विकास की उर्जा का नया केंद्र बनाने पर बल दे रहे हैं आज जिन प्रजेस्ट का लोकारपन और सिवान्यास हुआ है बेभी इसी सोच और एप्रोच का प्रकट रूप है साथियों आज आप से बात करते हुए मैं महाराश्ट के लोगों को देश की लोगों को भारत की राजनीती में आ रही एक विक्रती से सावधान भी करना चाहता यह विक्रती है शोट कट की राजनीती की यह विक्रती है राजनीती स्वार के लिए देश का पैसा लुटा देने की यह विक्रती है करदाताओं की घाड़ी कमाई को लुटा देने की शोट करट अपनाने वाले यह राजनीतीक दल यह राजनीतीक नेता देश के हर करदाता के सबसे बड़े दुश्मन है जिनका मकसद सिर्फ सत्ता में आना होता है जिनका लक्ष जूटे बाइदे करके सिर्फ सरकार खड़पना होता है वो कभी देश नहीं बना सकते आज एक ऐसे समय में जब भारत अगले पचीस वरसों के लक्षों पर काम कर रहा है तो कुछ राजनीतीक दल अपने नीजी स्वार्त में भारत की अर्थ ववस्ता को तबाह कर देना चाहते है हम सब को याद होगा जब पहली अउद्योगी क्रांति आई हिंदुस्तान उसका लाब नहीं उठा पाया कि दूसरी तीसरी अउद्योगी क्रांति में भी हम पीछे रहे लेकिन आच जब चौती अउद्योगी क्रांति का समय है तो भारत इसे गवान नहीं सकता। मैं फिर कहूंगा ऐसा आउसर इसी देश के पास बार बार नहीं आता। शौर्ट कर्ट से कोई देश चल नहीं सकता। देश की प्रगति के लिए स्थाई विकास, स्थाई समाधान के लिए काम करना एक लोंग कम वीजन बहुत ही जरूरी है। और स्थाई विकास के मुल में होता है इंफ्रास्ट्रक्चर। एक समय दक्षिन कोरिया, साउथ कोरिया भी गरीब देश था। लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर के माध्यम से उस देश ने अपना भाग्यों देगा। आज खाड़ी के देश इतना आगे इसलिए भी है। और लाखो भारतियों को महारोजगार मिलता है। लाखो भारतियों क्योंकि उन्होंने भी बीते तीन चार दसकों में अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया है, आधुनिक किया है और फ्यूचर लेड़ी किया है। अरे कब आपको पता होगा, आज इंदुस्तान के लोगों को सिंगापूर जाने का मन करता है। कुछ दसक पहले तक सिंगापूर भी एक सामान्य आईलेंड कंट्री हुआ करता था। फिशरी से कुछ रोजी रोटी लोग कमा लेते थे, लेकिन सिंगापूर ने इंफ्रास्टेक्टर पर निवेश किया, सही आर्थिक नीतियों पर चला, और आज वो दुनिया की आर्थे ववस्ता का इतना बड़ा केंदर बना हुआ है। अगर इन देशों में भी शौट कट की राजनिती हुई होती, टैक्सपेर का पैसा लुटाया गया होता, तो ये देश कभी उस उन्चाई पर नहीं पहुँच बाते जहां आज है। देर से ही सही भारत के पास अब यह अवसर आया है। पहले की सरकारों के समय हमारे देश के इमानदार कर दित दाताओं ने जो पैसा दिया, वो या तो ब्रस्टा चार की भैंट चड़ गया, या फिर वोट बैंक को मजबूत करने में कब गया। अब समय की मांग है कि सरकारी खजाने की पाई पाई का उप्योग, देश की पुझी, युवा पीडी के पुझवल भविश के लिए निर्मान पर खर्च होने चाहिए। मैं आज भारत के हर युवार से आगर करूँगा, हर टेक्ट पेर से आगर करूँगा, ऐसे स्वार्थी राजनितिक गलों को, ऐसे स्वार्थी राजनितिक नेताओं को एप्सकोर्च करिए। आमजनी अठंडी, खर्चा रुपया, येवाली कुनिति लेकर के जो राजनितिक दल चल रहे हैं, बेश इस देश को भीतर से खोखला कर देंगे। दुनिया के कई देशों में हमने आमजनी खर्णी, खर्चा रुपया, ये ऐसी कुनिति की बज़े से पूरी अर्थे बवस्ता को तबाह होते देखा है। हमें मिलकर भारत को ऐसी कुनिति से बचाना है, याद रखना है एक और आमजनी अचन्नी खर्चा रुपया, ये वाली दिशाहिन कुनिति और सिर्फ स्वार्थ है। वहीं दूसरी और देश हीत और समर्पन भाव है। थाई विकास, थाई समाधान का प्रयास है। आज भारत के युवाओं के पास जो अवसर आया है, वो हम ऐसे ही जाने नहीं दे सकते। और मुझे खुशी है कि आज देश में स्थाई विकास और स्थाई समाधान को सामान्य मानवी का भी जवर्जस समर्तन मिल रहा है। अभी पिछले सप्ता गुजरात में जो चुनाव के नतिज़े आये हैं, वो स्थाई विकास और स्थाई समाधान की आर्थिक निती, विकास की रन निती का पर्राम है। मैं स्थाई विकास के विजन को समझिये, उसके महत्व को समझिये, आज देश के लिए उसकी कितनी जरुत है, उसको समझिये। स्थाई विकास करके भी आप चुनाव जीत सकते हैं, बार बार चुनाव जीत सकते हैं, ऐसे दलों को मैं कहरे चाहता हूँ, आपको डरने की जरुत नहीं है। मुझे भी स्वास है, जब आप देश हित को सरवों परी रखेंगे, तो शौर्ट कट की राजनिती का रास्ता भी जरूर त्याग करेंगे। बाई और बहनों, एक बार फिर महारास्त्र के लोगों, देश के लोगों, इन परियोजराओं के लिए मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ। और मैं मेरे दोज़वान दोस्तों से कहता हूँ, ये जो मैंने आज ग्यारा सितारे दिखाए हैं, जो मैंने आज ग्यारा सितारों के आपके सामने घिंती किये हैं, ये ग्यारा सितारे आपका भविश्य गढ़ने वाले हैं, आपके लिए अवसरों को जन्म देने वाले हैं और यही रास्ता है यही रास्ता सही है एसह पंथा है इस मंत्र को ले करके आए पूर्ण सबर्पन प्राव से अपने आप को खपा दे पचीज साल का ये मोका हम जाने नहीं देंगे दोस्तों बहुत बहुत धन्वाद झाल